दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Advocate D.P.Pandey और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Cr.P.C यानी दंड प्रक्रिया संहिता 1973 की धारा 66 पर। पिछले वीडियो में हम लोग जाने थे Cr.P.C की धारा 61, 62, 63, 64 और 65 पर, जिसमें हम ये जाने थे कि समन का प्रारूप कैसा होगा, समन की तामील कैसे कराई जाएगी, वह व्यक्ति जिसे समन जारी हुआ है घर पर नहीं है तो तब उस समन की तामील कौन करेगा, किसे कराया जाएगा, व्यक्ति फरार है तो उस दशा में क्या होगा। इन सारी बातों पे हम लोग बात कर चुके हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, वहां से आप देख सकेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन है उससे भी प्रेस कर लीजिए, ताकि इस तरह की आईपीसी और Cr.P.C से जुड़ी और वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बराबर मिलता रहे। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि सेक्शन 66 की परिभाषा क्या है, लॉ की भाषा क्या है। जहां समन किया गया व्यक्ति सरकार की सक्रिय सेवा में है, वह समन जारी करने वाला न्यायालय मामूली तौर पर ऐसा समन दो प्रतियों में उस कार्यालय के प्रधान को भेजेगा जिसमें वह व्यक्ति सेवक है, और तब वह प्रधान धारा 62 में उपबंधित प्रकार से समन को तामील कराएगा और इस धारा द्वारा अपेक्षित पृष्ठांकन सहित उस पर अपने हस्ताक्षर करके उसे न्यायालय को लौटा देगा। अर्थात इस धारा में ये बताया गया है कि कोई व्यक्ति है, मान लीजिए वो किसी सरकारी सेवा में है, लोक सेवक है, तो उसको समन जारी हुआ है, तो न्यायालय क्या करती है कि दो प्रति में जारी करती हैं समन उस व्यक्ति को। किस व्यक्ति को? जो किसी सरकारी दफ्तर में सरकारी कर्मचारी है, लोक सेवक है, तो उस दफ्तर के प्रधान को, यानी उसके जो चीफ हैं, उसके जो मेन अधिकारी हैं, मुखिया हैं, उन्हें भेजा जाएगा और उनकी यह जिम्मेदारी है कि वह अपने अधीनस्थ कर्मचारी जिसे समन जारी हुआ है उनसे वो समन का तामीला कराएंगे। कैसे कराएंगे? जिस तरह से सेक्शन 62 में बताया गया है कि समन के को उसे तामील कराएंगे और जो दूसरा प्रति है समन का उसके पृष्ठ भाग पर हस्ताक्षर भी करेंगे। यानी सेक्शन 62 की जो प्रक्रिया है समन तामील कराने की, वो उसको करेंगे। अर्थात कुल मिला के ये जानिए कि कोई सरकारी कर्मचारी है और उसे समन का तामीला कराना है तो उसके जो कार्यालय के प्रधान हैं, जो उस कार्यालय के चीफ पर्सन हैं, उन्हें वो समन भेजा जाता है और उनकी जिम्मेदारी है कि अपने अधीनस्थ कर्मचारी से समन का तामीला करा के न्यायालय को भेजें। और पृष्ठ भाग पे यह भी अपेक्षित अपेक्षा की जाती है कि पृष्ठ भाग पर उसके हस्ताक्षर भी हों।
तो मुझे यकीन है कि इस वीडियो से समझ में आ गया होगा कि कोई लोक सेवक है, सरकारी कर्मचारी है, तो उस पर समन का तामीला कैसे होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, कोई सवाल हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत।